नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे SCHIZOPHRENIA के बारे में। SCHIZOPHRENIA है क्या, इसकी हिस्ट्री क्या रही है, इसमें क्या-क्या, अ, साइंटिस्ट की अपनी फाइंडिंग्स रही हैं। जैसे कि मैं आपको इसमें डिफरेंट तरीके के, अ, जो साइंटिस्ट के नाम आते हैं, क्रैपलिन का नाम आता है, ब्लूअर का नाम आता है, कर्ट का नाम आता है, कर्ट स्नेडर, स्नीडर, इस तरीके के कई अलग-अलग साइंटिस्ट का नाम आता है और जिन्होंने इस पर बहुत सारा काम किया है उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। इसकी एपिडेम-, एपिडेमियोलॉजी को समझने की कोशिश करेंगे, इसके फाइंडिंग्स, इसकी पैथोजेनेसिस, फाइंडिंग्स का मतलब इसके सिम्टम्स क्या होते हैं उसके बारे में बात करेंगे और सबसे लास्ट में हम इसके टाइप्स और ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे। तो हमारा ऑब्जेक्टिव एक क्लियर है, शुरू करेंगे हम हिस्ट्री से। किन-किन साइंटिस्ट लोगों ने, किन-किन लोगों ने इसमें अपना कंट्रीब्यूशन दिया, वहाँ से हम अपनी बात शुरू करेंगे और आगे हम वन बाय वन इसको डिटेल में लेकर के चलेंगे। मैं बता दूँ, ये जो, अ, पूरा डिस्कशन है ये रिव्यू ऑफ साइकेट्री एक प्रवीण त्रिपाठी की बुक है, उससे मैंने सपोर्ट करते हुए आपके साथ मैंने, अ, मैं तैयार किए हुए हूँ। तो प्रवीण त्रिपाठी की जो साइकेट्री की रिव्यू जेपी ब्रदर्स की बुक है, वहाँ से आपको इसका एक सपोर्ट मिल जाएगा। SCHIZOPHRENIA एक सीरियस मेंटल डिसऑर्डर है जिसमें जो नॉर्मल फाइंडिंग्स देखी गई है पेशेंट्स में वो कुछ इस तरीके से होती है कि पेशेंट अकेले रहते हैं, वो अपनी जिम्मेदारियों, अपनी ज़रूरतों का ध्यान नहीं रख पाते हैं, अक्सर वो अकेले में ही मुस्कुराते या बुदबुदाते रहते हैं। वो ऐसा दावा करते हैं कि उन्हें कोई आवाज़ें सुनाई देती हैं जो दूसरे लोगों को सुनाई नहीं देती। वो ऐसा दावा करते हैं कि कुछ ऐसी, अ, ऑब्जेक्ट्स को वो देखते हैं जो दूसरों को दिखाई नहीं देती हैं। वो शरीर पर कुछ भी न होने के बावजूद उनको लगता है कि उनके बॉडी पर कोई प्रेशर है, इस तरीके का वो दावा करते हैं। तो ये एक साइकोटिक इलनेस है, इसीलिए कहा जाता है SCHIZOPHRENIA prototype of psychotic disorder. इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये साइकोटिक डिसऑर्डर का प्रोटोटाइप माना जाता है। इसमें पेशेंट को लगने लगता है कि जो दुनिया में, जो उसके सराउंडिंग में लोग, लोग हैं वो उसके खिलाफ हो गए हैं, उसके खिलाफ षड्यंत्र, उसके खिलाफ, अ, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं जिससे उसको नुकसान पहुंचेगा। उसको लगने लगता है कि कोई बाहरी ताकत है जो उसके थॉट्स को कंट्रोल कर रही है। और इसमें पेशेंट अपने आप में हंसने, रोने और कई बार जो चीज़ हो नहीं सकती है उसकी बात करने लगते हैं।
इतना ही नहीं, पेशेंट अपने जो डेली नीड्स हैं, जो अपनी पर्सनल हाइजीन है, उसका भी केयर नहीं कर पाते हैं। और कई बार ऐसा भी देखा गया है कि वो खुद को या किसी और को चोट पहुँचा सकते हैं। तो इसलिए इस ये सीरियस मेंटल इलनेस है और इसमें पेशेंट की जो स्लीप है, स्लीप पैटर्न है, वो भी बुरी तरीके से प्रभावित हो जाती है। तो हम इसीलिए इस प्रॉब्लम के बारे में अब बात करने जा रहे हैं। और एक बात पता होना चाहिए कि SCHIZOPHRENIA SCHIZOPHRENIA किसी भी कम्युनिटी, किसी भी सेक्स, किसी भी एज के व्यक्ति को हो सकता है। इसमें इसका जेनेटिक कॉज भी देखा गया है। कई बार ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे टेंशन, सोशल प्रेशर और दूसरे मेंटल इलनेस भी इस प्रॉब्लम के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। तो हमें ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, अगर कोई पर्सन दुनिया से, आम लोगों से कटा कटा रह रहे हों, उनको नींद नहीं आ रही है, परेशान हो रहे हों, उनके जो जो उनका अपीयरेंस है उसमें अगर बदलाव आने लगा हो, वो समय से खा न रहे हों, उनको नींद नहीं आ रही हो, बेचैन बने रहते हों, हंस रहे हों, रो रहे हों, लगातार इधर उधर देख रहे हों, उनके चेहरे पर कोई बहुत क्लियर आप भाव भाव मीन्स उनके चेहरे पर कोई बहुत ज़्यादा क्लियर एक्सप्रेशन नहीं है, लोगों पर वो शक करने लगे हों कि दुनिया उनके खिलाफ कुछ स्ट्रेटजी बना रही है उनको नुकसान पहुंचाने की, वो बिना मतलब का इधर उधर घूम रहे हों, उनको डर लग रहा हो, वो अजीबोगरीब हरकत कर रहे हों, तो आप समझ लें कि पर्सन को SCHIZOPHRENIA हो सकता है। जब हम बात करते हैं हिस्ट्री में तो इसके बारे में पता चलता है कि एमिल क्रेपलिन ने साइकेट्रिक इलनेस को दो टाइप्स में डिवाइड किया था, एक डिमेंशिया पैराडॉ पैरिकॉक्स और दूसरा मैनिक डिप्रेसिव इलनेस के रूप में। इसमें मोटे तौर पर जब हम समझने की कोशिश करते हैं एमिल क्रेपलिन के कंट्रीब्यूशन को, तो इन्होंने साइकेट्रिक इलनेस को दो पार्ट्स में डिवाइड किया था। हालांकि आगे हम टू the point रहेंगे SCHIZOPHRENIA पर ही, लेकिन अभी आप समझ लें कि शुरुआती दौर में जो क्लासिफिकेशन किया गया था साइकेट्रिक इलनेस का, इसमें एक में सीखने की जो लर्निंग एबिलिटी थी वो धीरे धीरे डिक्लाइन करती जाती है, तो उस तरीके की समस्याओं को उन्होंने डिमेंशिया पैरिकॉक्स पैरिकॉक्स के रूप में उन्होंने डिवाइड किया। दूसरा था manic depressive illness. Manic depressive illness में अल्टरनेशन, मूड का अल्टरनेशन देखने को मिलता है। इसमें जो मैनिक डिप्रेसिव इलनेस होती है उसमें कॉग्निटिव फंक्शन में कोई बदलाव नहीं आता है, सीखने की जो लर्निंग एबिलिटी होती है उसमें बदलाव नहीं आता है। जबकि डिमेंशिया पैरिकॉक्स में ग्रेजुअली मेमोरी का डिक्लाइन होना, अटेंशन का कम होना, गोल डायरेक्टेड बिहेवियर पूरी तरीके से समाप्त हो जाता है। तो इस तरीके से उन्होंने साइकेट्रिक इलनेस को डिवाइड किया था। आगे जब हम देखते हैं SCHIZOPHRENIA के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ब्लूलर, ब्लूलर का कंट्रीब्यूशन आता है, क्योंकि ब्लूलर ने ही SCHIZOPHRENIA टर्म क्वाइन को दुनिया के सामने लाया। SCHIZOPHRENIA जो टर्म है वो ब्लूलर ने दिया था। ब्लूलर ने ही चार फंडामेंटल, फोर फंडामेंटल सिम्टम्स बताए थे। उन्होंने कहा था फोर एज जो होते हैं, यानी फोर ए, जिसमें अकॉस्टिक थिंकिंग एंड बिहेवियर, माफ करिएगा एकॉस्टिक नहीं, ऑटिस्टिक। ऑटिस्टिक टर्म का मतलब होता है खुद में ही, अपने आप से ही, अपने ही सराउंडिंग में सोचना, वो दूसरे लोगों को ट्रीट नहीं कर पाते हैं, तो इसमें वो पूरी तरीके से अपने आप में ही एब्जॉर्ब हो जाते हैं। एक इस तरीके की इलनेस होती है जिसमें ऑटिस्टिक थिंकिंग, खुद से ही बात करने लगते हैं और अपने आप में ही, सेल्फ में ही एब्जॉर्ब हो जाते हैं। ऑटिस्टिक थिंकिंग का मतलब क्या? खुद में ही एब्जॉर्ब हो जाना, अपने आप से ही बातें करना, लोगों के साथ वो सोशली वो ट्रीट करने, सोशली जो उनका कनेक्शन होता है वो प्रॉपर नहीं होता है, वो लोगों के साथ प्रॉपर ट्रीट नहीं कर पाते हैं। तो ये ऑटिस्टिक थिंकिंग होती है। एक दूसरी समस्या इसमें देखने को मिलती है, एम्बीवैलेंस। एम्बीवैलेंस का मतलब क्या होता है? एम्बीवैलेंस का मतलब होता है दोनों तरीके के उनके मन में विचार आते हैं, वो मिक्स्ड फीलिंग या मिक्स्ड इमोशंस के साथ प्रेजेंट करते हैं, वो कोई डिसीजन नहीं ले पाते हैं। उनके दिमाग में बात चलती है कि हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इस तरीके से एम्बीवैलेंस की जो प्रेजेंस देखी जाती है, जिसके बारे में ब्लूअर ने पहली बार बताया। इसी तरीके से इसमें अफेक्ट डिस्टर्बेंसेस मैंने आपको बताया टू ए के बारे में। अब तक हम लोगों ने टू ए को एक्सप्लेन कर लिया। एक ए है ऑटिस्टिक थिंकिंग, दूसरा है एम्बीवैलेंस। अब तीसरे ए की जो हम बात कर रहे हैं उसका मतलब होता है अफेक्ट डिस्टर्बेंसेस। अफेक्ट डिस्टर्बेंसेस का मतलब यह होता है कि डिस्टर्बेंसेस ऑफ इमोशंस, जैसे इनअप्रोप्रिएट अफेक्ट होता है, मूड पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो जाता है।
एक बार फिर से समझ लें, एम्बिवैलेंस का मतलब क्या होता है? दोनों ही तरीके के उनके मन में विचार आते रहते हैं, तो इसीलिए एक ही समय में वो आ, कभी वो फील करने लगते हैं हैप्पी और कभी-कभी वो उसी समय सैडनेस भी फील करने लगते हैं। अफेक्ट डिस्टर्बेंसेस को आप इमोशनल डिस्टर्बेंसेस भी कह सकते हैं, जिसमें पर्सन की लर्निंग एबिलिटी, जो कि मैंने आपको बताया था, क्रेपलिन ने यही बात कहा था डिमेंशिया पैरिकॉक्स के रूप में, इसमें लर्निंग एबिलिटी बुरी तरीके से प्रभावित हो जाती है। तो जो क्रैपलिन ने जो दावा किया था कि कुछ साइकेट्रिक इलनेस ऐसी होती हैं जिनमें लर्निंग एबिलिटी प्रभावित होती है, उसमें सिजोफ्रेनिया भी आती है। इसमें अफेक्ट डिस्टर्बेंसेस का मतलब होता है इमोशनल डिस्टर्बेंसेस। पर्सन की लर्निंग एबिलिटी पूरी तरीके से प्रभावित हो जाती है। इसमें इमोशनल डिस्टर्बेंसेस की वजह से वो स्कूल को ड्रॉप आउट कर देते हैं एडोलेसेंस में ही, क्योंकि उनका एकेडमिक या सोशल फेल्योर ज़्यादा तौर पर देखने को मिलता है। ऐसे स्टूडेंट्स के बारे में बस इतनी सी बात याद रखनी, क्योंकि हमारा मेजर ऑब्जेक्टिव SCHIZOPHRENIA है, हम अभी इमोशनल डिस्टर्बेंसेस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, हम बस याद रखना है कि अफेक्ट डिस्टर्बेंसेस होता क्या है। एसोसिएशन डिस्टर्बेंसेस, जिसमें आप देखेंगे एसोसिएशन डिस्टर्बेंसेस का मतलब ये होता है, आ, ये मेरी बात थोड़ा सा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप जो रिव्यू ऑफ साइकेट्री जो प्रवीण त्रिपाठी की बुक है, अगर वो आपके पास होगी तो ज़्यादा अच्छा है। वो जेपी ब्रदर्स की द्वारा पब्लिश की गई किताब है, तो वो थोड़ा सा सही भी लगता है क्योंकि उसमें जेपी ब्रदर्स की जो बुक आती है वो ज़्यादा इसलिए मुझे ठीक लगती है क्योंकि उसमें साइकेट्री को थोड़ा एग्जाम्पल्स की मदद से बेहतर तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। तो चलिए देखते हैं जो मैं अगला बता रहा था आपको फोर एज में एसोसिएशन डिस्टर्बेंसेस में, इसमें थॉट्स इतने तरीके से बदलते रहते हैं कि वो एसोसिएट नहीं हो पाता है। जैसे लूजनिंग ऑफ एसोसिएशन या फिर एसोसिएशन डिस्टर्बेंसेस की जो बात आती है उसमें क्या होगा, अगर पर्सन से कोई बात पूछा जाए तो वो सही तरीके से उसका जवाब, उसका आंसर नहीं देते। ये थॉट डिस्टर्बेंसेस होती हैं और इसमें कोई भी इसमें एसोसिएशन नहीं होगा थॉट्स में। जैसे अगर उनसे पूछा जाए कि कि आप अपने बारे में बताइए तो वो इधर उधर की बातें करना शुरू कर देंगे। उनके विचार इतनी तेजी से बदलते रहते हैं फ्लाइट ऑफ आइडियाज होने की वजह से। वो कहने लगेंगे राजा दशरथ अयोध्या में रहते थे, पेले एक खिलाड़ी था, फुटबॉल का बहुत बड़ा खिलाड़ी हुआ करता था, श्रीलंका भारत के दक्षिण में होता है और ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। इस तरीके से जो बात घुमा फिरा करके वो करने लगते हैं उसका कोई एसोसिएशन नहीं नजर आता है। तो एसोसिएशन डिस्टर्बेंसेस भी SCHIZOPHRENIA में देखने को मिलता है।
तो इस तरीके से धीरे धीरे हिस्टोरिकली पता चलने लगा सिजोफ्रेनिया में क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, कैसे पे, पे, पेशेंट प्रेजेंट करते हैं, उसके बारे में शुरुआत क्रैपलिन ने किया था। उन्होंने थोड़ी सी बात बताई कि कुछ ऐसे डिसऑर्डर्स होते हैं जिसमें लर्निंग एबिलिटी बुरी तरीके से प्रभावित होती है। कुछ ऐसे डिसऑर्डर्स को उन्होंने बहुत बेहतर तरीके से नहीं समझाया। बाद में चल करके यूजन ब्लूअर ब्लूलर ने सिजोफ्रेनिया टर्म क्वाइन किया और उन्होंने कुछ हद तक इसके फोर एज के बारे के द्वारा इसको एक्सप्लेन करने का प्रयास किया। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है वो वो कर्ट शेनिडर का है। कर्ट शेनिडर का। कर्ट स्नीडर या सेनिडर जो भी आप कह लें, उन्होंने जो भी प्रॉब्लम्स थी उसको प्रॉपरली कैटेगराइज किया, जिसको इन्होंने जो सिम्टम्स देखे थे सिजोफ्रेनिया को, सिजोफ्रेनिया में, उसको उन्होंने प्रॉपरली कैटेगराइज किया शेनिडर ने। उन्होंने 11 स्नीडेरियन फ़र्स्ट रैंक सिम्टम्स के बारे में बताया था। तो वहाँ से हम इस चैप्टर के बारे में ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाते हैं, जहाँ पर एक बेहतर जानकारी शेनिडर ने दिया। शेनिडर ने 11 Schneiderian 11 Schneiderian first rank symptoms के बारे में बताया था। तो वहीं से सिजोफ्रेनिया को हम ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा सकते हैं। हिस्ट्री में मैंने आपको बताया कई अलग अलग लोगों का नाम, जिसमें यूजन यूजन ब्लूलर का नाम मैंने बताया कि उन्होंने सिजोफ्रेनिया को टर्म को क्वाइन किया था। मैंने आपको बताया कर्ल सेनेडर का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन ये रहा कि उन्होंने शेनेडेरियन फ़र्स्ट रैंक सिम्टम्स के बारे में बताया। इसमें उन्होंने 11 सिम्टम्स के बारे में बताया था, जिसमें बहुत बेहतर तरीके से हम समझ पाते हैं कि थॉट्स में क्या क्या इंपेयरमेंट होंगे, इसमें आ, बाकी और क्या क्या परिवर्तन होंगे। जैसे उन्होंने कहा था three thought phenomenon, three mid phenomenon, three auditory hallucination. इसके अलावा इस तरीके से नाइन हो गया। फिर उन्होंने बताया सोमैटिक पैसिविटी, डेलूजन परसेप्शन। इस तरीके से उन्होंने 11 first rank Schneiderian first rank symptoms के बारे में बताया था। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ, जो शेनिडर शेनिडर के द्वारा बताए गए 11 फ़र्स्ट रैंक सिम्टम्स थे, उनके बारे में जब बाद में चल करके स्टडी किया गया तो पता चला कि चूँकि साइकेट्रिक इलनेस को किसी तरीके से जांचने का कुछ कोई टेस्टिंग का हमारे पास आधार नहीं है, कोई बहुत डेफिनेटिव हम डायग्नोस्टिक टेस्टिंग नहीं कर सकते, इसलिए ये देखा गया है कि सेनेटर के दावों को न बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं कि एकदम यही बात होती है, या ये भी नहीं कह सकते कि ये बात नहीं होती है। ये एक उन्होंने अपने आधार पर उन्होंने अपनी जो 11 फर्स्ट रैंक जो स्नेडरियन फर्स्ट रैंक सिम्टम्स बताए थे, उसको हम दावे के साथ नहीं कर सकते, लेकिन हम उससे इनकार भी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हमारे पास उसके इनकार करने का भी कोई कारण नहीं बनता। तो 11 जो सेनेडेरियन सिम्टम्स हैं, इसमें हम थॉट फेनामिनन, थ्री थॉट फेनामिनन के बारे में बात करते हैं। थॉट फेनामिनन में क्या होता है? ये बात ऐसा होता है कि जैसा लगता है इसमें थॉट फेनामिनन में थॉट से रिलेटेड डिसऑर्डर्स पर्सन फील करने लगते हैं। पर्सन को लगता है कि उनके थॉट्स को कोई प्रभावित कर रहा है, उनके थॉट्स को कोई टेम्पर कर रहा है, उनके माइंड को कोई बदल रहा है, उनके माइंड में कोई बदलाव ला रहा है। जैसे थॉट थ्री थॉट फेनामिनन में थॉट इंसर्शन का जो कंप्लेन होता है उसमें पर्सन ये कहते हैं कि कोई थॉट उनके बॉडी में इंसर्ट करते हैं। ऐसे ही उनको ये लगता है कि कोई थॉट्स जो उनके हैं वो कोई विड्रॉ कर रहा है। उनको ऐसा लगता है कि कोई उनके माइंड से थॉट्स को विड्रॉ करते हैं। इसी तरीके से उन्हें लगता है कि कोई उनके विचारों को पढ़ने के बाद कोई उनके थॉट्स को ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं, कोई उनके थॉट्स को लोगों तक पहुंचा रहे हैं। तो थॉट ब्रॉडकास्टिंग में पर्सन ऐसा दावा करेंगे कि कोई आ, हर कोई उनके विचारों को समझ जाता है, जबकि इसके बावजूद वो कुछ नहीं कहते हैं। यानी कोई है जो उनके विचारों को समझ लेता है और उसके बाद वो उनके विचारों को हर किसी तक पहुंचा देता है। तो इसमें थ्री थॉट फिनोमिनन देखे जाते हैं। इसी तरीके से इसमें थ्री मेड फिनोमिनन होते हैं। मेड फिनोमिनन में उनके द्वारा काम करने की एक्टिविटीज किसी और के द्वारा कंट्रोल हो रही है। यानी तीन तो हमने ये देखा कि उनके विचारों को, उनके थॉट्स को कोई प्रभावित कर रहा है। बाकी जो थ्री मिड फेनामिनन है उसमें ऐसा लगता है कि उनसे कोई कुछ करा रहा है। जैसे मिड वॉल्यूशन में वो पर्सन दावा करेंगे कि कोई एक्सटर्नल एजेंसी उनके पूरे के पूरे एक्शन को कंट्रोल कर रही है। तो कोई मोटर एक्ट जो है वो कोई एक्सटर्नल एजेंसी, मेड वॉल्यूशन का मतलब कोई करवा रहा है। मेड फेनामिनन में मतलब करवाने के बारे में हम बात करते हैं। जैसे वो दावा करेंगे कि कोई ब्लैक मैजिक उनसे मर्डर करवा रही है, वो खुद उन्होंने नहीं किया है। तो इस तरीके से वो दावा करते हैं। वो अपने बारे में ये बताएंगे कि वो रोबोट की तरीके से बस बन करके रह गए हैं।
इसी तरीके से मिड फेनामेनन में मिड फेनामेनन में पर्सन को लगता है कि कोई उनसे दूसरों के लिए तो करवा ही रहा है, उनके अपनी इनहेरेंट जो प्रॉपर्टीज हैं हंसने और रोने की, वो भी कोई बाहरी ही कंट्रोल कर रहा है। तो उसके बारे में भी हम समझना होगा। यहाँ पर जब मेड वॉल्यूशन की बात कर रहे हैं तो इसमें कोई फोर्स कर रहा है उनको काम करने के लिए, दूसरों के लिए, जैसे मर्डर करना है तो मेड वॉल्यूशन उसका एग्जाम्पल बनेगा। मिड अफेक्ट में हम क्या देखते हैं? मिड अफेक्ट में हम ये देखते हैं कि पर्सन के जो डेली लाइफ की रूटीन है उसको कोई और करवा रहा है। मिड अफेक्ट जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। मिड वॉल्यूशन का एक और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, समझ लेते हैं। मिड वॉल्यूशन में क्या होगा, पर्सन लगातार पंखे के भीतर अपना हाथ डालना शुरू कर देंगे। उनको पता है कि हाथ कट जाएगा, लेकिन फिर भी वो ये काम करते हैं। उनको लगता है कि कोई कह रहा है इसलिए उन्हें ये काम करना है। मूड अफेक्ट में क्या होता है, मूड अफेक्ट में पूरी तरीके से जो उनकी एक्टिविटीज हैं, उनको लगता है कि कोई ऊपर से कह रहा है, कोई फोर्स कर रहा है, उनके मूड पर कंट्रोल कर रहा है, इसीलिए वो कई बार हंसना शुरू कर देते हैं और उसी समय वो रोना भी शुरू कर देते हैं। तो ये चेंजेस जो मूड में, उनके इमोशंस में, जो उनके अफेक्ट में, अफेक्ट का मतलब मूड, इमोशंस, तो इमोशंस में लगातार बदलाव आ रहा है क्योंकि कोई बॉडी उनको कंट्रोल कर रहा है उनके इमोशंस को। इस वजह से वो जब कहेगा तो वो हंसने लगते हैं, वो जब कहेगा तो रोने लगते हैं। तो ये इम्पल्सिव होता है, वो सडनली इस तरीके की एक्टिविटीज होती हैं, कोई बॉडी इम्पल्सिस उनके भीतर डाल रहा है जिसकी वजह से वो रोने और हंसने लगते हैं। तो ये मूड अफेक्ट हो गया। अब मूड इम्पल्स को समझ लें। मूड इम्पल्सेस में अचानक इम्पल्सिव कोई एक्टिविटीज उनके माइंड में आती है जिसको वो कर डालते हैं। जैसे अगर उस पर्सन को हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है, वो उनको चाय देने के लिए कोई पर्सन आए, वो अचानक चाय का जो कप है वो उसी पर्सन पर फेंक देते हैं। कोई पूछेगा क्यों इस तरीके से किया, तो उन्होंने कहा था, वो बताने लगेंगे कि मुझे किसी ने इम्पल्सिव एक्टिविटी के लिए कंपेल किया है। कोई बाहर से आया, उसने कहा कि इसके ऊपर फेंक दो, मैंने फेंक दिया, मैंने कुछ नहीं किया। इस तरीके का वो दावा करने लगते हैं। तो आ, वो अलग अलग तरीके के जो कंडीशंस हैं उसको हमें समझना होगा। तीन थॉट फेनोमेनन, तीन तरीके से हम लोगों ने मेड फेनोमेनन के बारे में पढ़ा। इसी तरीके से तीन ऑडिटरी ऑडिटरी हेलुसिनेशंस भी यहां पर देखने को मिलते हैं। तो उसमें उनको लग तीन ऑडिटरी हेलुसिनेशंस जो होते हैं उसमें पहली कैटेगरी में उनको लगता है कि वॉइसेस उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो ऑडिटरी हेलुसिनेशन है, यहां तो मैं इमेज दिखा रहा हूं लेकिन उस पर्सन को इमेज क्लियर नहीं दिखता है, लेकिन उसे लगता है कि कुछ लोग बात कर रहे हैं। उसे लगता है कि एक पर्सन कह रहा है कि देखो वो कैसा इंसान है जिसकी अच्छी क्वालिटीज नहीं है, तो फिर दूसरी आवाज कहेगी हाँ देखो ये कैसा दिखने लगा है। तो इस तरीके से उसको लगने लगता है और उसको लगता है कि वो खुद एक थर्ड पर्सन है और दो लोग आपस में उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो ये वॉइसेस आर्गुइंग कर रही हैं, डिस्कशन कर रही हैं, इस तरीके का भी वो दावा करते हैं। वॉइस कमेंटिंग भी वो पर्सन दावा करते हैं कि जब वो कोई काम करने जाते हैं, जैसे वो किचन में गए तो ऐसा लगता है कि कोई आ, बता रहा है कि वो देखिए, ये देखिए, अभी उन्होंने पोटैटो को लिया, अब उसके बाद वो उसको कट करेंगे, वॉश करेंगे, फिर ऐसे करेंगे। ऐसा लगता है कि वो जो कुछ भी कर रहे हैं कोई कमेंट कर रहा है। ऐसा लगता है कि वो आ, आ, कोई उनको कमेंट करता है कि वो क्या करने वाले हैं। तो इस तरीके से उन्हें लगता है कि हर कोई उनके विचारों को पर अपनी कमेंट्री कर रहा है। इसी तरीके से एक और बात होती है कि इसमें ऑडिबल थॉट्स, इसमें ऑडिबल थॉट्स की बात भी देखने को मिलती है। तो ऑडिबल, ठीक है, ये डी यहां लगा लीजिए। तो ऑडिबल ऑडिबल थॉट्स में उनको ऐसा लगता है कि वो जो कुछ भी बोल रहे हैं अचानक कोई आवाज आती है जो उन्हीं की बात को, उनके विचारों को, उनके थॉट्स को रिपीट करती है। जैसे उन्होंने सोचा कि मुझे आज रात में डिनर किसी रेस्टोरेंट में करना चाहिए, अचानक उन्हें लगने लगता है कि कोई आवाज है जो उन्हीं की बात को रिपीट कर रहा है, तो ऐसा भी उन्हें लगने लगता है। तो रिकॉल करें सारी चीजों को, तो थ्री ऑडिटरी हेलुसिनेशन, इसमें वॉइस डिस्कसिंग, फिर ये सारे ऑडिटरी हेलुसिनेशन के केस में आते हैं। ऑडिटरी हेलुसिनेशन में वॉइस डिस्कसिंग का मामला जिसमें आर्गुमेंट वो फील करने लगते हैं अबाउट हिमसेल्फ, और वो अपने आप को थर्ड पर्सन के तरीके से वो फील करने लगते हैं। मैंने आपको बताया कि इसमें वॉइस कमेंट्री या वॉइस कमेंट करते हैं, ऐसा भी उनको आठवें रूप में मैंने आपको बताया था, एट्थ फॉर्म में। और नाइन्थ में मैंने आपको बताया था कि ऑडिबल थॉट्स होते हैं, तो वॉइस जो होते हैं उनके बारे में रनिंग कमेंट्री करना शुरू कर देते हैं, ये भी मैंने आपको बताया। नाइन्थ में मैंने जो थ्री ऑडिटरी हेलुसिनेशन, उसमें जब आप उसको जब काउंट करेंगे तो थ्री उनको लगने लगता है कि कोई थॉट जो वो सोच रहे हैं वो इको हो रहा है, और इसमें वो ऑडिबल थॉट्स का इको वो महसूस करते हैं। उन्हें लगता है कि वो जो कुछ भी बोल रहे हैं उसको कोई रिपीट कर रहा है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो कुछ भी वो बोल रहे हैं, वो सोच सॉरी सोच रहे हैं, इवन सोचना वो भी इको हो रहा है, कोई फीमेल उन्हीं की बात को इको कर रही है, रिपीट कर रही है, इस हद तक वो परेशान हो जाते हैं। इसमें फिर दसवां है, इसमें डेल्यूजनल परसेप्शन। डेल्यूजन परसेप्शन में क्या होता है, इसमें आ, किसी नॉर्मल परसेप्शन को देखने के साथ ही इसमें पर्सन को डेल्यूजन के साथ, डेल्यूजन अटैच्ड होता है किसी नॉर्मल परसेप्शन के साथ। जैसे नॉर्मल परसेप्शन रहा नॉर्मल परसेप्शन रहा, उसने स्काई को देखा। स्काई को देखने के बाद ही उसके दिमाग में एक बात आई, एक डिल्यूजन उसके साथ अटैच हो गया कि वो दुनिया में भेजा गया है किसी बड़े काम के लिए, इस दुनिया को बचाने के लिए। इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल है SCHIZOPHRENIA में कि उसने फैन को देखा, सीलिंग फैन को देखा और सीलिंग फैन को देखते ही एक उसके साथ डेल्यूजन अटैच ये हो गया कि उसको लगने लगा कि सारे शहर के लोग उसको होमोसेक्सुअल की तरीके से मानने लगे हैं। तो इस तरीके के विचार उसके मन में आएंगे। अब डेल्यूजन क्या है, इसमें क्या होता है, इसमें डेल्यूजन होता क्या है एग्जैक्टली, इसको समझ लें। डेल्यूजन एक डिसऑर्डर है जिसमें कंटेंट ऑफ थॉट में दिक्कत आती है। तो डेल्यूजन को हम लोगों ने समझा है, इसको आगे मैं और भी डिटेल में चलूंगा। एक जो लास्ट है, अच्छा ठीक है, डेल्यूजन का एक फॉल्स बिलीव है, जैसे आईएसआई का विश्वास कि आईएसआई उसे मार देगी। तो ये यहां पर जैसे कलर डेल्यूजन परसेप्शन में एक एग्जांपल लें कि कलर जो इस मार्कर जिससे मैं इस समय लिखा हुआ हूं उसका कलर ब्लैक है और सीआईए और आईएसआई उसके पीछे पड़े हुए हैं। इस तरीके से उसको लगने लगता है डेल्यूजन परसेप्शन में। किसी चीज को उसने देखा और उसके बाद यहाँ पर उसे लगने लगता है, एक चीज को देखते ही दूसरे विचार मन में आते हैं कि उसे कोई हार्म पहुंचाना चाहता है। अब लास्ट में जो आता है वो है सोमैटिक पैसिविटी। तो जो सबसे लास्ट होगा, सोमैटिक पैसिविटी का मतलब क्या होता है उसको भी समझ लें। सोमैटिक पैसिविटी, ये सबसे लास्ट हम इसके बारे में आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। सोमैटिक पैसिविटी का मतलब ये होता है कि आ, कोई विसरल या टैक्टाइल हेलुसिनेशन पेशेंट फील करने लगता है। जैसे वो उसे लगने लगेगा कि बर्निंग सेंसेशन उसके फीट में जो कुछ भी है वो यूवी रेज जो कि अमेरिका से आ रही है, एफबीआई एजेंट्स ने अमेरिका से यूवी रेज भेजा है जिसकी वजह से उसके फीट में बर्निंग सेंसेशन हो रहा है। इस तरीके का पर्सन को फील होने लगता है। तो पर्सन कुछ ऐसा टैक्टाइल या कई बार विसरल हेलुसिनेशन को फील करने लगता है और वो ब्लेम करने लगता है कि कोई एक्सटर्नल एजेंसी इस काम के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये काफ़ी हद तक डेल्यूजन परसेप्शन के जैसा ही होता है। और इस आधार पर एक एग्जाम्पल जो मैंने आपको बताया कि उसे लगने लगता है कि कहीं पर भी जो बॉडी में चेंजेस, जैसे मैंने आपको बताया, इस एग्जाम्पल को छोड़ दें, एक दूसरा एग्जाम्पल मैंने जो आपको बताया कि कोई एक्सटर्नल एजेंसी उसके उसके पैरों में बर्निंग इंटेंस जो सेंसेशन आ रहा है वो यूवी रेज की वजह से आ रहा है जिसको एफबीआई एजेंट्स ने अमेरिका से भेजा है। इस तरीके का उसे लगने लगता है। तो अब तक हम लोगों ने इलेवन श्नाइडेरियन जो जो सिम्टम्स थे, फर्स्ट रैंक सिम्टम्स थे, उनके बारे में डिस्कस किया है। नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे श्नाइडेरियन सिम्टम्स के बाद एपिडेमियोलॉजी के बारे में और एक्चुअल में इसकी पैथोजेनेसिस क्या हो सकती है उसके बारे में हम बात करेंगे। फिर सिम्टम्स कैसे पर्सन प्रेजेंट करते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे।